अरे यह मोदी ने तो हदी कर दिया यार अरे डिक्टेटर इंसान है यार छोड़ना परिशान करके रख दिया है मोदी ने नमस्ते गुरू एकदम सच बात कही है आपने यह मोदी ने परिशान कर दिया है और पीम का काम क्या होता है माउन होकर बैठ है रहना और ज्यादा से जादा कुछ फाइले साइन करनी होती है और मैं कहता हूँ कुछ करना ही है तो गोटाला करो कौन मना कर रहा है अरे यार पांच साल मिले जैसे तैसे उससे कहां ये गरीबों के बैंक खाते घोलने में वेस्ट करे उससे अच्छा अपने खाते ना भर ले क्या बोलते हूँ है और मोधी एक नंबर का ताना शाह है डिक्टेटर अरे बड़े बड़े फैसले अपने दम पे ले लिये अरे किसी के कंदे पर बंदूग तो रखनी थी नोट बंदी काला बजारी पर रोक सर्जिकल स्ट्राइक और बाब रे कितने रिसकी फैसले लिये था यार सच में सुस पर लगने के हैं अरे लोगों की आदत भी घड़ रही है उनका इसा भीएविर देखके एक तो पूरे साल में एक भी छुट्टी नहीं लेता और गिवाली में कहां जाता है पता है बॉर्डर पर जवानों से मिलने यह पी एम मोधी एकदम बेकार है मेडिया वालों को कॉक अधे जी कुछ तो शरम करो कुछ तो शरम करो आपने तो दुनिया में देश का नाम कर लिया लेकिन सोना है कि उनके भाईयों के बच्चों ने अब तक प्लेन नहीं देखा अंदर से अरे भाई आप तो रिपोटर लग रहे हैं अरे ज़रा समझाईया इन सब को ज़रा बनानी पड़ती है और यह मेक इन इंडिया और स्टैंड अप इंडिया से क्या होने वाला है कुछ नहीं और तुम लोग मुफ्त की रेवडिया बाटते रो बस आई नहीं चाहिए हमें स्वच्छ इंडिया नहीं चाहिए हमें न्यू इंडिया हमारा ओल्ड इंडिया ही ब सच में, ऐसा पीम तो इंडिया में आया ही नहीं है, सही कहा नहीं है, यार ऐसा पीम तो सच में कभी नहीं आया इंडिया में, किसी को इंट्रेस्ट ही नहीं है, लालू प्रसाद यादव को उनके बेटे को सेट करना है, मुलायम सिंग यादव अपनी पूरी फैमली को सेट कर करना है अरे पर ये तो सोचो कि इस देश को सेट करने में किसको इंट्रेस्ट है अगर आज बोधी फेल हुआ न तो अगले सौ सालों तक कोई प्राइम मिनिस्टर करॉप्शन के सामने लड़ने की हिम्मत ही नहीं करेगा सिर्फ दो हाथ जोड़ेगा और तौबा करेगा फिर से बस करते रहना मेरा भारत महान मेरा भारत सर मुझे आपका नंबर दोना मैं इस पर स्टोरी करूंगा सर आपका नाम मैं हूं विकास मैं हूं कुचरात सेव कर लेना झाल झाल झाल